हेलो फेर्स कैसे हैं आप सब इस वीडियो में वो देखेंगे रस्टी और द्यान का वो सारड्री जो आपने कहीं नहीं सुना होगर सारे 106 की 106 निस्टल पार्क मुझे याद हैं और बहुत सारे एक्जाम मैंने इसी दम पे क्राक किया है इस ट्रिक से आग लगा दोगे और सारे बगल वाले बच्चे जितने भी हैं सब धुआ धुआ हो जाएंगे तो सबसे पहले सुरू करते हैं चलो देखो लिस्ट आप नेसल पार्क ही अपडेटेड है हमारा आपको पता होना चीए एक सो चार्स याब 106 हो गया है दो कौनकों से नेसल पार्क जुड़े हैं पता है आपको चल जाएगा उसे होना भी चाहिए पहला देंग पटकाई वो भी असम में है रायमोना वो भी असम में है हम लोग देखेंगे भी ट्रिक के मादेब से सबसे पहले आ रहा है हमारा आंद्र परदेश देखिए मैप जो है वो हम आखरी में आपको दिखाएंगे तो टेंसल नहीं ले रहा है आपको आपको याद करना है पहले ये डायरेक्ट लिखना है इस सब चीजों को और लिखन पॉल्ग गंधी के नाम से कम से कम तीन-चार नसलट पार्ख तो गडबड हो जाएगी ठीक है तो याद करना है राजीव राम पापी ने वेंकतेश को अंधा कर दिया तो तीनों आ गया अंधा भी आ अंद्रप्रदेश तो यह आपको देनोट करेगा इस से बढ़िया ट्र ट्रिक क्या होता है आप आश-पस की चीजों से उसे सेट कर दो आपको बहुत ही बहतरीम तरीके से वो याद हो जाएगा ठीक है आगे बढ़ते हैं अब आता है तेलांगना इसका तो और मस्त है देखो ब्राह्मन का मुर्गा हरी हरी गाता है अब ब्राह्मन के पास अगर मु अब आते हैं रुनाचल प्रदेश को बढ़ा इस देखो ब्राह्मन का मुर्गा हरी हरी गाता है तो यह जो है चीज आपको क्या दिखाता है तेलांगना में कितने निस्तल पार्क है तो यह आपको यहाँ से याद हो जाएगा समझ में आरा होगा आपको आपको आई थिंक वीडियो को लाइक करते चलिएगा बहुत ही फालो फालो ट्रेंक मैं देने वाला हूँ आपको ब्राह्मन का मुर्गा भी हरी हरी गाता है और राजी राम पापी ने किसको अंधा कर दिया वेंकटेश को अब आते हैं अरुनाचल प्रदेश देखो बढ़ा एजी है जब से नामदफा नमदफा एंड मोली कहा है अरुनाचल प्रदेश में यह बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है आपको याद करना नौर्थ इस्ट कम है सबसे ज्यादा आपको जो देखे कहूंगा आप याद करते चलो मल्या आ जाने वाला है असम में देखो यह भी नौर्थ आपने नाम सुना है इसका जो ट्रिक मैं देने वाला होना आपको अच्छा लगेगा इतना ज्यादा कि याद करना यहां पर दिखी आपको थोड़ा मुस्किल हो जाता है साथ आठ नेशनल पार्क जब हो तब या तो कोई एक फॉर्मेट में हो तब इजी हो जाता है जैसे मद्यपदेश का हम आपको दिखाएंगे सब क्रिस्मी के नाम पे है तो मज़ा आ जाएगा आपको यहां क्या है एक डिबरु एक कजिरंगा है मानस एट नामेरी है राजियू गांधी इसको ओरांग नेशनल पार्क एक राजियू गांधी उधर था इसलिए हम लोगा भी कर लिया होगा डिबरु सिखाया मतलब डिबरु साइक होगा ठीक है और काजी औरेंज नेम काजी रंगा औरेंज भी आ गया नेम डिबरु ने सिखाया और काजी ने औरेंज नेम मान लिया सिंपल अब यहां देखिए जो नया है उसको मैंने ट्रिक में इंक्लूड नह सिखाया ओरेंज नेम माल लो तो डिबरु सिखाया काजी को ओरेंज नेम माल लिया अब यहां से कैसे होगा डिबरु साइक होगा काजी को सिखाया तो काजी रंगा ओरेंज ओरांग हो गया नामेरी नेम माल लिया तो नामेरी हो गया अब बाच गया मान लिया तो मानस डिबर तli हुख सिखाया काजी ने ओरण नेम मांझ लिया मांग से मानश नेम से ली रजी हुगांदी का तो दिहिंग पटकाई। तो दिहिंग पटकाई एक जगा है कहांपे आसम में राइमोना टाईफ रिजर्ब भी mensel फि até याद करने क्यूँ अब दीःधिए। आपको कुछ special चीज़े याद रखने जिसे सबसे बड़ा निस्तलपार कौन है सबसे छोटा निस्तलपार कौन है यह दोनों चीज़े मैं बताऊँगा टिंसन नहीं लेना है आपको ठीक है आते हैं आगे बढ़ते हैं तो यह अच्छा लगा होगा आपको असंद चतिस गड़ की बात करते हैं इंद्रावती कांगेर वाईली गुरु भासी दास है ना अब यहाँ इसको याद करने का वड़ा सौट तरिक है चतिस गड़ में पहले चीज़ तो है याद रखिए इंदर के गुरु किसके इंदर के गुरु कांगेर वाईली में सिंपल अगर यही तीन जी याद करो इंदर के गुरु कहां कांगेर वाईली में इंदर के गुरु कांगेर वाईली में तो 36 गड़ राज्य बस आपको याद रखना है तीनों उसमें सेट कर गया अब हरियाना का मैं बताता हूं आपको काला कहाँ को सुल्तान काला कहाँ हरियाना में तो वह टीन University अखिम में सो पर ने स्टन-पूर 번ड . अब यहां पर दियाना है कि मैरी जी का ब्लैक बड्स गुजर्ग गया ठीक है किसका Mary G का Mary मतलब Marine National Park G मतलब Gear G कैसे लिखते हैं वो GI वाला नहीं GI लिखो गए तो Gear National Park हो जाएगा Mary G का Black Buns Buns से वंसदा हो गया और Black Buck National Park गुजर गया मतलब कहा है गुजरात में तो Mary G का यानि Marine GI for Gear G का Black Buns Black Buck और Buns से वंसदा गुजर गया समझ में आया हो आपको ये चीज़ समझ में आ गया होगा तो Indra का गुरु कहां रह रहा है भाई Kangir Valley में रह रहा है जो की कहा है 36 गड में है इसको याद हो गया गुजरात का क्या होगा Mary G का Black Buns गुजर गया White Buns नहीं Black Buns तो ये हो जाएगा गुजरात चलो थोड़ा दोस्तों को सेर भी करना है देखना है उनको कैसा लगता है आपका ये वीडियो हर्याना मैंने बताया था काला सुल्तान इन हर्याना कौन सा सुल्तान काला और ये कहा है काला सुल्तान हर्याना ऐसा नहीं हर्याना की लोग गोरे ही होते हैं लेकिन यह ट्रिक है, आपको यह याद रखना है, ठीक है, हिमाचल प्रदेश की अगर हम बात करें, तो हिमाचल प्रदेश कहां पर भाई, देखो यहां के नाम भी ऐसे ही है, इसका ट्रिक दूँगा और मजाएगा, हिमाचल प्रदेश में आपको मालुम है, सभी पहाड़े लिखे हैं तो ऒली तो होगा ही हमालय तो होगा ही और ग्रेक हिमालय का पार्ट है Whose देगो तो आफे चलेगा पीन वैल इंदर किला ग्रेट हिमालय का पीन वैली इंदर किला का सिम्बॉल है अब यहाँ आप जब बार आई थी और कुछ दिम पहले छतिग्रस्थ हो गए थे तो धौली गंगा खीर गंगा आपने पढ़ा होगा ठीक है समझ रहा हुआ तो अब हिमालय का पीन वैली और सिम्बॉल यह एक साथ याद होगे आप किसका हिमालय का पीन वैली और उसका सिम्बॉल क्या है खीर और इंदर यह भी आप जोड सकते हो हिमालय का पीन वैली किसका सिम्बॉल है हिमालय का पीन वैली सिम्बॉल है खीर और इं समझ में आया तो यह चीज़े आप देखके नोट कर लो आगे बढ़ते हैं हिमालय का पीन वैली ग्रेट हिमालय सिम्बॉल खीर गंगा और इंडग यह पांचों चीज़ हमने देख लिया चलो अब आयाते हैं जम्मू काश्मीर में आप देखोगे तो लब्दाक आया है ठीक है लब्दाक का एक हमिस हाई निकल गया है ठीक है यह पूरा मैंने लिखा है मैं इसको अलग से भी आपको दिखाओंगा तो लब्दाक उसमें रहेगा तो तीन ही बच गया दाची गम किस्तवार और सलीम अली देखें सलीम अली अक्षाए गुमार की वो मूवी यात करी है तो रेडियेशन की वज़े से वो ब्लास्ट कर जाता है उनका सरी कितना इन्हूमन है वो मुवाइल टावर का असर उन पे आप सोचके अगर देखोंगे तो हिल जाओ उसी पर वो मूवी बनीती है एक चागुमार की और वो किस्पे बनीती है एक बहुत बड़े और मिथ इसलिए मैं यहां भी रखा है ताकि आपको यह क्लियरली याद हो जाए किससे निकल के कहा गया जो नया बना है उसको भी वही रखा हूं ताकि वह आपको याद रहे नया कौन बना बनाटकाए करनाटका देखते हैं इसका बहुत ही मजदार हैं बंदर का अंस आंस गोल कर दिया बंदर का款श क्या होगा कर रहे बंदर का थे बंदर का ँंस अगर कुद्रे मुख बात करें तो कूद कर, बंदर का अंस, अंसी, बंदर का अंस कूद कर, होल कर दिया, नागर होल, कम्प्लीटली आपको यह याद हो जाएगा, इसमें याद करने में आपको दिक्कत नहीं आएगी, अब इसको आप याद करते हैं अचा बंदर गटा और बंदर का अंस कूद कर, होल कर दिया, आपको यह याद हो गया है, अब केरला आपको समझना है, यहाँ, केरल थोड़ा कठीन है याद करना, लेकिन मेरे ट्रिक से यह फटक से याद हो, यह को कठीन कुछी भी नहीं है, थोड़ा मेहनद करना है, बैट के, एक वर्ड इंगल पाना है, ठीक है, जिस जिस दिसा में जाए, अराम से याद हो जाएगा, केरला जो है, देखो, पेरियार वहाँ एक बहुत फेमस, पोलिटिकल साइंटिस्ट कहे लो, श्रगलर कहे लो, पोलिटिक्स में बहुत बड़ा योगदान है, पेरियार का, पेरियार नदी भी है, पेरियार पूल है, बहुत चीजे हैं पेरियार के लाँपे, तो पेरियार तो हो गया वही, साइलेंट वैली, सांत घाटी, आपसे दो तिन चीजे बड़ी कॉमन पुची जाती है, सांत घाटी कहा है, वैली ओफ फ्लावर्स कहा है, तो सांत घाटी तो हमने आपको बता दि वैली ओफ्लावर्स आप कमेंट करो अभी कि कहां पे है इसमें एरावी कुलम निस्टल पार्क है और एरावी कुलम मथी कुलम 16 अन्ना मुडी पंबादम ठीक है पंबादम निस्टल पार्क यह आपको एक साथ याद रखना होगा अब यहां सब्जें पेरियार साइलिल पहल उसको जड़ा फॉलो करना पड़ेगा अन्ना मतिकेतन सोला साइलेंट रहकर अन्ना से क्या होगा अन्ना मुडी मतिकेतन सोला साइलेंट रहकर कहां पेरियार में तो अन्ना मतिकोतन सोला मतिकेतन साइलेंट रहकर पेरियार में सोला से कुला किये याद हुआ कुछ किस से क्ल्ण से क्या हो जाएगा एरावी कुल्लं सोला से कुल्ला किये ठीक है अन्न मसी केतन साइलेंट रहकर पेरियार में कहां पेरियार में 11 से कुल्ला की तो यह कठे नाम है इसलिए यह भी आपको याद हो जाएगा बहुत ज्यादा हाड आपको नहीं लगेगा मद्य प्रदेश देखिए सबसे ज्यादा निस्तलपार की अगर हम बात करें तो वो कहा है सबसे ज्यादा निस्तलपार का आपके मद्य प्रदेश में ही है और इसमें एक निस्तलपार का भी ज्यादा न्यूज में चल रहा है कु कि दस्वा जो है उसे कुनों पालपूर अब इसमें मैक्सिमम नेम जो आप देखोगी मद्यप्रदेश में यह है कान्हा निस्नल पार्क है आपका बांधव गड़ जगह है वहां का माधव कृष्ण का नेम मांदला प्लांट फॉसी जिसको फॉसिल निस्नल पार्क कहते हैं पन्ना मालूम है आपको पन्ना हीरा जवा है रात होते हैं संजय यहां पर आ गए सत्पूरा वन विहार पेंच अब पेंच का समझे यहां पर क्या है पेंच को प्रिया दर्शनी निस्तल पार्क भी मतलब इंद्रा प्रिया दर्शनी भी कहते हैं लेकिन यहां पर आपको य है ना मांदला प्लांट भी इसी के तरह का है लेकिन आपसे पूछा जाता है फॉसिल नेस्टलपा ठीक है एक्जाम में कैसे क्वेशन पूछा जाता है मैंने जोग्रफी की प्लेइस्ट में आपको अरामसी पताया हूं संजाई और इंद्रा दोनों है लेकिन पेंच नाम है पेंच एक महाराष्ट में भी है यहां भी है ठीक है वन विहार और पन्ना यह दोनों आपको इसमें पाए जाते हैं तो आपको याद करना एजी हो गया मैक्सिमूम का मैंने ट्रिक क्या दे लिया क्रिशन का नाम याद कर लो संजाई इंद्रा है पेंच और पन्ना यहीं दो बच रहा था तो देख लो ना कान्हा बांदो मादो मानला प्लांट फॉसिल यह चारो एक साथ हो गया संजाई और इंद्रा यहां मिल गया सत्पूड़ा जगह है सत्पूड़ा की पहारिया मद्य प्रदेश में बोली जाती है जो अब अभी और पड़ोगे तो आपको मालूम चल जाएगा तो थोड़ा जो बच्चों ने सेशंत्र लाइक नहीं किया होगा वो लाइक भी करते रहेंगे अब हम लोग देखने वाले हैं महारास्त्र का और बहुत ही भासी वाला यह ट्रिक है तो थोड़ा संबलकेश पे रहना है और इसको ज्यादा सीरियस नहीं रहा है मतलब कोई वर्ड बहुत मीनिंग उसके निकलते हैं सोसाइटी में ठीक है जैसे अगर मैं एक वर्ड बोलू जिसका यहां पर इस्तमाल है माल माल का मतलब क्या होता है माल गाड़ी जिसमें सम अब इसको समझते हैं एक्चुली यह याद करने का सबसे बैटरीन तरीका क्या है संजय पेच लड़ा कर कौन लड़ा रहा है सबसे पहले पेच लड़ाया जा रहा है संजय भाई के साब कि बाद क्यूंकि इनके पास 50 रुपया धन दौलत है तो यह पेच लड़ा कर नाव पैसा थारते थे पैसा देखते थे समझ में आ रहा है ना यह पहले पेच लड़ाय तो यह नहीं कि गरीब बन के पेच लड़ाएंगी यह पैच की कोज में रहते थे कहाँ पे नावे गाओ में इन्यों पेच लड़ाया और चान्दको देखते हुए अब माल तारते थे तड़ोबा तो तड़ोबा निस्तलपार्ख हो गया सबका सबाब का यहाँ कवर हो गया कोई भी छूटा नहीं संजय पीट लडाकर नावे गाउं में चांद सा माल तारते थे संजय पीट लडाकर नावे गाउं में चांसा माल तारते थे कम्प्लीट वो उस पे बैठ गया माल मतलब पैसा आपको यहां ले रहा है अब आप अगर देखोगे ओडिशा का दो इसमें भी है, दो इसमें भी है दोनों का बहुत जबरदस ट्रिक देखूँगा पहले दो बार उसको नोट कर लो तो यहां देखोगे आप ओडिशा में सिम्पल भीतर कणिका है सिम्पल भीतर कणिका सिम्पल मैं कह रहा था तो सिम्पल पाल और भीतर कणिका यह सिम्पल भी है आपको याद करने में ओडिशा में दोनों पूछा भी जाता है बार बार सिमली पाल भीतर करीगा तो इसको मैं तो सजिस्ट करूँगा आप डिरेक्ट याद कर लो ठीक है डिरेक्ट भी कुछ याद करना है नहीं तो सारे ट्रिक्स जब एक जगाएंगे तो खिचडी हो जाओ गया अब आजाते हैं मेघालेया नोओ क्रेक्ट यूं बाल फक्रम दो ही है यहाँ पर जैसे अरोनाचल प्रदेश में नमो इन अरोनाचल था तो यहाँ पर क्या है नोजुला फक्रम इन मेघालेया कोई फक्रम आद्मी है कि दूस् Om bites दो करेंगे जयाद करेंगे और clouded leopard जो है यह दोनों हैं त्रिपूरा में clouded bison, clouded raspberry जो आप याद करना चाहते हो clouded bison कैसा bison है? clouded है वो कहा है? त्रिपूरा में है तो clouded bison in त्रिपूरा यह आपको याद हो जाएगा अब दीखें यहाँ पे एक चीट मैं दिखाता हूँ राजस्थान में जितने भी nestle park आपके होंगे वो याद करने के सबसे बेश्ट तरीके में बता रहा हूँ सरिस्का nestle park, रन्थम भौर nestle park, मुकुंद्रा हिल्स nestle park, desert nestle park, केवला देव केवला देव पक्षी विहार भी है यानि bird sanctuary भी है सरिस्का nestle park की अगर हम बात करें तो सरिस्का nestle park एक जगा है रन्थम भौर जगा है, मुकुंद्रा हिल्स जगा है, desert nestle park है, desert कहा होता है, राजस्थान में ही है और केवला देव भी जगा है, तो maximum इसमें सब जगा हो गए और सारी जगा पे क्या है desert है, तो ये राजस्थान का complete हो जाएगा आपका मुकुंद्रा हिल्स भी पहाड है वहाँ, रन्थम बहुत पहाड है आप सरिस्का देखो के जगा है, केवला देव भी वहाँ पे जगा है, कौन सा देव, केवला देव ठीक है ना अब आजाते हैं कुछ और important है, जिसको याद करवाना जरूरी है, इसमें तविलाड़ो में तो आपको बहुत मज़ा आने वाला है, क्योंकि ये भी थोड़ा मज़ेदार है, अब बात करते हैं उत्राखन की, उत्राखन में देखो, गंगा नदी निकलती है वहाँ से, उसके अरावन में बहुत सारे फॉरेस्ट है, तो फॉरेस्ट से जब निकलती है, तो गंगोत्री निस्तल पार्क वहीं पे है, गंगा नदी कहां से निकलती है, उ रंदा देवी की पहाड़े कहाँ है उत्तर康ंट लिए पहले से आप को याद है राज्याजी नेशनल पार्क काफी पुराना है यह वैली फ्लावर्स निशनल पार्क जो मैंने अभी थोड़ी दिस पहले आपसे पूछा था कि वैली फ्लावर्स साइलेट वाइली तो मैंने पताया था तो पांच अनिस्तर पार्क है पहले पांचो अपने उट कर लो ठीक या गंगोतरी तो वहा है कि वैली ओफेलाऊर्स पहाडी और नंदा देवी पहाड अब बच गया है राजा जी और गोविनद पाशू तो गोविनद जो है राजा जी ये सब लोग कहां पे है गोविन्द बोलो राजा जी बोलो तो नंदादेवी बोलो और गंगोत्री या valley of flowers ये सब को set कर लो कहां पे उत्तरा खंड में आपका complete हो जाएगा अब दो ही तो बच गया थे गंगोत्री नंदादेवी लिदेख लिए वैलियो फ्लावर्स भी पहार देख लिए बहुत खुशूरत ये घाटियां हैं आपको याद रखना है राजा जी निशनल पार्ट ओके चल अब आ जाते हैं तमिल नाडू के यह सबसे हसने वाला है इसका पूरा फुल फूर ट्रीक दूंगा मैं ताकि आपको मज़ा आजाएगा और एक और चीज है किसी का भी अगर मैं नाम लेता हूं ट्रिक में तो वो नाम बह परस्नल इंसल्ज के रूप में ठीक है यह आपको ध्यान अपना है मतलब मैं जो बता रहा हूंगो किसी नाम को स्पेसिफिक नहीं करना है उनकी मैंने बेंजती की ऐसा नहीं करना है आगे आते हैं मुदू मलाई निस्टल पार्क मुपूर्थी निस्टल पार्क इंद्रय क किसी व्क्ती से नहीं जोड़ना है तो गुंडी इंदिरा गुंडी से निस्टल पार्क इंद्र कहां गया इंद्राइं मुकुर्थी मुक करil कि मलाई तो गुल्फ ऑफ मन नननन लॉल ल्ट म्नि महां पलते हैं प्रत मनार की मलाई का गई तो हम लोग क्या देख रहे थे अभी गुंडी इंदिरा मुख रहकर मनार की मलाई खा गई दो को देखना है यह कि आपका मलाई कौन खा रहा है जिन्दगीम mónं मलाई इन वो ही मलाई जो आप समझ रहे हैं चलो आगे बढ़ते हैं वेस्ट बंगाल वेस्ट बंगाल और फणी ट्रिक है आपको याद करहें मज़ा जाएगा वेस्ट बंगाल में बहुत सारे तो निस्टल पार्क आपको याद हैं, कुछ मैं बता देता हूँ, पहले देख लेते हैं, गोरु मारा निस्टल पार्क, बुकसा निस्टल पार्क, सिंगा लीला निस्टल पार्क, जल्दा पारा निस्टल पार्क, सुंदरवन निस्टल पार्क, अब देखिए य आसम, का जैसे हमने याद किया था ना, उसी तरीके से वेश्ट बंगाल को याद करेंगे, देखे, याद करवाता हूँ मैं, नेउरा सिंग ने, किसने नेउरा सिंग ने, तो नेउरा कौन है? यहां देखे, सिंगा लिला नेशनल पार्क, बुक्सा नेशनल पार्क, और एक नेशनल पार्क यहां पे छूट गया है, वो है निवरा नेशनल पार्क, ठीक है, तो आपको वो याद रखना है, कौन सा नेशनल पार्क, निवरा नेशनल पार्क, निवरा वैली उसको कहते है, नवरा निसमपाल तो नवरा सिंग ने सुंदरवन में जल्दी से बक्सा में गोरा किया अब जल्दा पड़ा यहां समझे जल्दी से बक्सा में गोरा किया नवरा सिंग ने जल्दी से बक्सा में गोरा किया अब कैसे गोरा किया वो जाने बक्सा में लेकिन यहां समझता है नौरा एक छूटा है जो कि मैं आपको पहले कमेंट में इडिट करके डाल दूँगा, टेंसर नहीं लेना है, तो क्या है नेवरा सिंग ने जल्दी से बक्सा में गोरा किया, गोरा से गोरु मारा, बक्सा से बक्सा, जल्दी से जल्दा पारा, और सुन पर निकोबार जो है अब अंडमान निकोबार का हम लोग देखेंगे तो अंडमान निकोबार में बटन न वर्ड से जितना भी आएगा नौर्थ साउथ मिडिल बटन यह सब इसमें आएगा रानी जासी और महातमा गांधी दो महान निताओं का नाम यहाँ पे है तो यह अंडवान निकोबार में है इसके अलावे जो भी है वो माउंट हैरियट हुआ मतलब क्या है सिंपल याद रखो आप माउंटेन है वो ठीक है तो हो सब पे निस्टल पारक माउंट हैरियट निस्टल पारक, कैंबेल निस्टल पारक, गलाथिया बेल निस्टल पारक, सैडल पिक निस्टल पारक तो यह चार है गलाथिया, कैंबेल, सैडल पिक, माउंट हैरियट तो यह चारों निस्टल पारक होगा यहाँ पे दो महान नेताओं के होगा अब बटन वर्ड जहां भी मिले पूरे निस्तल पार्क में वो सिर्फ याद रखना अंदवान निकोबार में आँख बंद करके वहां आपको मार के आना है ठीक है अब आजाते हैं बिहार में तो बालमिकी नगर निस्तल पार्क है गोवा में महावीर हरीना वनस्तली है गोव तोष्टा निश्नल पार्ट का नहीं सिरोइी निश्नल पार्ट सिरोइी और केबु लामजाओ यforder मनीपूर मेरे नागालेंड मे इन dwar killing human channel न Midson while धाम निशनल पार्ट इत्रप्रडश में एक लए नगालेंड में you चेंग जोंग नेशनल पार्क इसके अलावे मैं आपको बता दू जैसे लबडाक में मैंने कहा था है है थीक है नागाजान में इंतांकी देख लिया आपने गोवा में महवीर या महवीर हरीना वरस्तली उसको मूरलेम नेशनल पार्क भी कहते है मूरलेम अब इस सबसे बड़ा नेशनल पार्क कौन है एक्जाम में पूछा जाता है मैं कहा था कि सबसे लास्ट में आपको बताऊंगा तो सबसे बड़ा नेशनल पार्क है है जो की लगदाक में है वो लगभग कितने 3000 स्कौाइर किलोमेटर एरिया में है सोच रहा पतल सबसे बड़ा नेशनल पार्क कौन है यह आपको खुद सर्च करके बताना है विट प्लेस देखते हैं कितन बच्चों ने इससे फॉलो किया है बागी कोई भी क्वैरी हो हम से जरूर पूछे क्या थैंक्यू सो मच और कर्मेंट करके जरूर बताए आपको यह सारे ट्रिक् कैसे लगी